गुड मॉर्निंग फ्रेंड्स केजियो व्लॉग्स में आप सभी का स्वागत है अच्छानक हमें मुंबई जाना पड़ा इसलिए हम अभी हैद्रबाद शम्शाबाद जा रहे हैं एरपोर्ट और यह आई एरपोर्ट का रस्ता है राजीव गांधी इंटरनेशनल एरपोर्ट बहुत दिनों से व्लॉग्स दे नहीं पाई इसी वज़े से बीच-बीच में थोड़ा रुकावट हुआ इसलिए दे नहीं पाई ग्रीनरी बहुत ही खुबसूरत लग रही है हम इंडिगो फ्लाइट से मुंबाई जाने वाले हैं मैं और मेरी दीवी हम दोनों जा रहे हैं शम्शाबाद का जो एरपोर्ट है राचिवगांदी इंटरनेशनल एरपोर्ट बहुत ही सुन्दर और नीट है एकदम सैनिटाइज किया गया है यहाँ पर देखिए अंदर तरह तरह के शॉप्स हैं स्टोर्स बीबा बच्चों के लिए टॉइस के और बड़ों के लिए ज्वेलरी अर्पिफिशल ज्वेलरी यह सब भी बहुत सुन्दर स्टॉल्स हैं यहाँ पर एकदम नीट हर जगा मुझे इतना नीट लगा यहाँ पर देखिए आप ज्वेलरी पॉस्मेटिक्स भी है यहाँ पर बीट्स की ज्वेलरी बैंगिल्स एरपोर्ट में ही है यह सब किसी को फॉरन अगर गिफ्ट देना हो तो खरीद के दे सकते हैं अभी हम जा रहे हैं फ्लाइट चड़ने के लिए यह शील्ड फेस शील पूरे इंडिगो फ्लाइट वाले दिये हैं फ्लाइट के अंदर भी बहुत ही सुन्दर तरीके से सैनिटाइज किया गया है यह देखें यहाँ पर अभी हम फ्लाइट के अंदर जाने वाले हैं जिनका बीच का सीट होता है उनको पीपी किट देते हैं तो यहाँ पर हम अंदर जा रहे हैं देखिए बाकी भी यहाँ पर जो फ्लाइट से वो भी खड़े हैं स्पाइट, स्जेट यह सब है इसी फ्लाइट में हम चटने वाले हैं देखें यह अंदर एंट्री है यह अंदर का है एकदम साफ सानिटाइज किया गया है एकदम नीट जर्नी अच्छा लगा एक घंटे का वन आवर ट्वेंटी मिनिट्स या टेन मिनिट्स का जर्नी है और यहाँ पर देखें हम चत्रपती शिवाजी टर्मिनल आ गए हैं और यहाँ पर टैक्सी खड़ी है ब्लैक एंड येलो टैक्सी तो हमने टैक्सी बुक कर लिया है और टैक्सी लेकर हम घबी ख़ग जाएंगे टैक्सी के अंदर भी आप देख सकते हो बीच में एक शील्ड लगाया गया है ड्राइवर और पैसेंजर्स के बीच में अभी मुंबाई एरपोर्ट से हम बाहर निकल रहे हैं मुंबाई का जो एरपोर्ट है वो भी बहुत ही नीट है टैक्सी में जा रहे हैं मुंबाई शहर पहली बार आ रही हूं मैं मुंबाई यहां पर यह देखिए यह सी लिंक है समंदर के साइड में से एक लिंक बनाया गया है फ्लाई ओवर जैसा यह देखिए इसे सी लिंक कहते हैं मुंबाई में कि यहां पर बोल रहे थे ड्राइवर बोल रहे थे फोटोस लेना रेस्टिक्टिड है फोटो नहीं ले सकते हैं और नहीं गाड़ी को रोक सकते हैं बीच में बस क्रॉस करना है सिर्फ उधर की गाड़ी इधर इधर की गाड़ी उधर यहां भी टोल लेते हैं इसके लिए 70 रूपीज टोल वसूली करते हैं इसके उपर से हमें जाने से टोल भरनी पड़ती है लेकिन समंदर का जो सीन है वो बहुत ही खुबसूरत लगा ठीक से समंदर दिखाई नहीं दिया मुंबई मैं पहली बार आ रही हूँ बहुत ही उच्छे उच्छे बिल्डिंग्स हैं इमारते हैं और यहां पर हमने खाना शुरू कर दिया है रोटी और कडाई पनीर और कडाई पनीर में मीठा दिया गया है यह गुजराती एक साइड में एक रेस्टोरेंट है जो गुजराती वालों का है वह और मतलब स्वीट डालते हैं और फ्राइड राइस में भी थोड़ा स्वीट लगा वह ज्यादा पसंद नहीं आया हमें फिर भी बहुत भूक लग रही थी इसलिए खाना खाए मंचूरियन प्राइड राइस है यह इतना तो अच्छा नहीं था लेकिन नीट था और यह लसी लसी टेस्टी था लसी बहुत ही टेस्टी लगा और यह घर है और घर के बाहर से दो देखिए बड़े बड़े टवस हैं और नजदी की बिरला सेंचिरियन भी है और यह दूरदर्शन के एकदम नजदीक है घर वरली यह नेक्स टे मॉर्निंग हमने मैंने वीडियो शूट किया था और सुबह सुबह ही हमने खाना बनाना शुरू कर दिया है घर में कोई नहीं है मैं और दीदी है यह वन हॉल वन बेडरूम और किचन के साथ दिया गया ह है फरनीचर वित फरनीचर के साथ यह बैंगन की सबजी बनाई है मैंने इसमें दूत मलाई डाल के थोड़ा बनाते हैं यह भी टेस्टी होता है और किचन में मेरी दीदी जो है वो रसम बना रही है और मेथी की डाल भी बना रही है यहां पर आप देख सकते हो यह टमाटर की रसम है और मेथी साग से दाल भी बनाया है तो अगर बनाएंगे तो टाइम बहुत सेव हो जाता है इसलिए सुबह-सुबह खाना बना लेते हैं आपको तो मालूम है मैंने पिछले व्लॉग में कहा था मुझे सुबह ही खाना बनाना अच्छा लगता है क्योंकि अगर मैं दोपेर को स्टार्ट करूंगी तो ऐसा लगता है कि मैं हर वक्त खाना ही पता रही हूँ यह देखे यह टू रूम यह हॉल है यहाँ पर जो दिया गया है यह रेंटेड हाउस पर्मनेंट नहीं है यहाँ पर थोड़े काम से आये थे मेरे भाईया और भावी तो यह था मेरा हैदराबात से मुंबाय आने का सफर घर तक का प्लीज मेरे चानल को सब्सक्राइब करन और अपके दोस्तों के साथ प्लीज शेयर करना थांक यू पर वाचिंग आव नाइस टे बाई